बॉले विझन पेश करते हे बच्चो के लिए उर्दू एनिमेशन दिल्ला, अब्दुला, प्यारा नाम अब्दुला सारे जमाने में नेरा नाम अब्दुला दुस्तों का प्यारा है, सबका गूलारा है लोगों की आखों का जद मगतता रहे यह तो है अच्छा अब लाइगा बतुल हम आज जब शाम में खेलने जाएगे तब यासे पानी की बोटर लेकी जाएगे हाँ लेकिन फिर वक्त हम स्कूल जा रहे हैं तो खेलने की नहीं इल्म जिखने की बात करें वह यह तो कोई बात नहीं हुई मैं थोड़ी बड़ाई छोड़का अपने केले की बात कर रहा हूँ है वो रहा सामने जैड भी आ गया असलामु आलेकुम दोस्तों कैसे हो अलहम्दुलिल्ला हम देख हैं जैड तुमने हमाद कम्रेट कर लिया हा लेकर मुझे एक लेसे नहीं समच में आ रहा है असलामु आलेकुम वालेकुम असलाम। ऑप रहे नाम से पुकारें इसमें क्या कबहएत है मॉटू को मॉटू और भूपोई तो कहा है मैंने क्यूब मटके मिया कईसे हो तुम फिर शुरू हो गये साय यह बूरी बाते हैं तुम की इसी को छुराते हो और उनका मजदाग बनाते हो क्योंकि मैं उनसे बहुत अच्छ बी मुझेसे जलते हो इसलिए मुझे अपने से कम दर साविट करने की कोशिश कर रहे हूँ मैं जा रहा हूँ कलास में नहीं चाहिए मुझे तुम्हाई दोस्ती जैद को ऐसे नहीं करना चाहिए था मुझे कुछ करना होग़ आखिरो मैं यह दोस्त है अ, उमर, तुम लग क्लास में जाओ, मैं अभी आया असलामु आलेकुम सर वालेकुम सलाम, क्या बात है अबदिल्ला, तुम क्लास सोड़कर यहां क्या कर रहे हो सर, मुझे आप से कुछ जरूरी बात करनी थी अब देर हो रही है, क्लास के बाद बात करते हैं हम लोग सर, बस एक निट फ्लीज ठीक है, कहो ठीक है, तुम क्लास में जाओ जजा कर ला सर अब मैं सभी से सवाल करूँगा और तुम लोगों को जवाब देना है सबसे पहले तुम बताओ हाँ घुंगरू तुम सर, मैं जैद हूँ सर अर तु इसमें क्या काबाहत है तुम्हारे बाल गुंगरालू है तो तुम्हें घुंगरू कह दिया चलो जली बताओ घुंगरू चलो अब दिसस हो चुकी है हम दिसस बात बात करेंगे क्या हुआ जैद इस तरह रोती शकल क्यों बना रखे हो तुम्हें सुना नहीं अब्दुल्ला सर मुझे किस तरह पुकार रहे थे मुझे बहुत बुरा लगा सब के सामने उन्होंने मुझे बैइज़त कर दिया मेरा दिल बहुत दुखा है और जिसका दिल दुखता है अल्ला उसकी दुआ फारम सुन लेते है जैद इतने लोगों को चुड़ाता है और उनका दिल भी दुखता है तो क्या उनकी दुआए भी कबूल हो जाती होगी और उन्हों को अले जैद के लिए बुरे बदले की दुआ कर ली तो हाँ चलो क्लास में बेल हो चुकी है तो बच्चों ये थी दिनों और बीनों की कहानी अब कौन बताएगा किस से हमें क्या सबक मिला सर मैं कहू हाँ कहो उमर्ट हमें एक दुसरे की मदद करना चाहिए और दुसरे को चुड़ाना नहीं चाहिए गुड और कौन बताएगा हमें एक दुसरे से हसाद नहीं करना चाहिए शाबाज जैद देखो जैद अगर मैंने घुंगरू कह के तुम्हारा दिल दुखाया है तो मुझे माफ कर दो लेकिन ये मैंने इसले किया ताकि तुम्हें ऐसास हो कि जब हम किसी को नीचा दिखाते हैं और उसका मजाग उड़ाते हैं तो उन्हें कैसा बुरा लगता है जी सर मैं बिल्कुल समझ गया बच्चो इस बात को अल्ला ने कुरान में सक्ती से मना किया है सूरे हुजरात में अल्ला ताला फर्माते हैं कि तुमें एक दूसरे का मजाग न उड़ाया करो क्योंकि हो सकता है जिसका तुम मजाग उड़ा रहे हो वो अल्ला के नस्दीक तुम से बहतर हो और अल्ला ताला आगे कहते हैं कि तुम किसी को बुरे अलकाब यानि बुरे नाम से ना पुकारो सोचो, अल्ला ताला ऐसा करने से हमें मना फर्माते हैं और अगर हमने अल्ला ताला की ना फर्मानी की तो इसकी सजा हमें जरूर मिलेगी उफ, वो जहन्नम की आग चलो बच्चो, अल्ला हाफिस सुनो, मुझे माफ कर दो मैं हमेशा तुम्हारा दिल दुखाता आया हूँ मैं आगे से कभी तुम्हें नहीं चिड़ाऊंगा और तुम्हारा मजाग भी नहीं उड़ाऊंगा वाजएद, तुम बहुत अच्छी हो जो अल्ला का कलाम सुनते ही अपने आपको बदल डाला अल्ला तौबा करने वालों को पसंद करते हैं और माफ भी कर देते हैं सच मैं? अल्ला हमें आज के बाल कभी तकब्र नहीं करूंगा नहीं खुद को सबसे बहतर समझूंगा और नहीं दूसरों का मजाग उड़ाऊंगा और किसी को बूरे नाम से नहीं बुलाऊंगा वाह! अब चलो जली से मुझे तो बहुत जोर की भूख लगी है तुम दामेशे भूखे ही रहते हो चलो दोस्तो, अल्ला हाफिस खेल के मैदाम में मिलेंगे ़र किसीे रहते हुआ़ाँ tentang पाया भना से तया तक ही शचितल के हाइस जली से प्जास